असलाम अलेक्म दोस्तों मैं हमाना नजीव आप देखने है एक और वीडियो आज की वीडियो फेसरां पक्संग वीडियो है और देखते हैं हमारे साथ कौन सी एरगान है उससे पहले उससे पहले आज किसी की प्रमोरेशन बेलको पर नहीं है नोवा विस्टा भी आ गई है न बिल्कुल यह जी नोवा विस्टा और वोड में पॉइंट टूटू में भी है और पॉइंट टूफाइब में भी आपको यह मिल जाएगा दोनों सेंथेटेक और वोड में इसकी खास्यत यह है कि न्यू मडल की ओपन साइटे भी साथ हैं यह पीछे वाले साइट और यह इस पर लगी हुई है तो आप पीसी पी के साथ ओपन साइट का मज़ा भी हल ले सकते हैं हमें करीब से लिखा दूँ जी दोस्तों नोवा इस्टा तो आपने देखी ही हुई है वो है लेकिन इसमें जो इजाफी चीज़ है वो इसकी है ओपन साइट साइट यह पीछे वाल रखते हैं उतर आओ बाई बाराल यह उतर जाएगी उपा नीचे दाएं बाएं आप इसको एज़ास का सकते हैं यह आगे वेली साइट भी है यह इसकी आगे वेली साइट और यह भी आप उता सकते हैं लेकिन उतारने के जरूरत नहीं है यह बहुत आगे है सकोब आप सकते हैं साइडें में मजबूत हैं अगर उतानना चाहें आप तो यह सिर्फ यह वाला स्क्रीव खोल के इस जगा को आप उतार सकते हैं यह सारा जो इससे वो मेटल का है अलूमीनम का है इसके लाव नोवाविष्टा सिंथेटिक में भी अवेले हैं उसके साथ भी उपन साइटे हैं उपन साइटों के इलावा पहले एक मैगजिन आता था अब दो मैगजिन हैं नोवाविष्टा के साथ अब दो मैगजिन आ रहे हैं कीमत वो ही है सिर्फ पंद्रह सो रुपए इजाफी हुए है जो के बहुत ज्यादा नहीं है अगर अकेला आप मैगजीन लेते हैं तो वो दो हजार पतीस हो का सिर्फ मैगजीन है तो एक मैगजीन भी साथ है दूसरा एक्स्टा टोटल दो मैगजीन और ओपन साथ हैं तो वोड वाली की जो पराइस है वह 56500 और सेंथेटेक वाली की पराइस है जी 45500 अब हमसे खरी सकते हैं नीचे नबर आ जाएगा शुरुकरते हैं आज की वीडियो खोलते हैं आज की गण को कि आज कौई से गन है हमारे साथ जिसका दबाम खोलने जा रहा है यह है जी हैटसन की एयर ट्रैक्टर वाह वरंडिकार्ड है जी मैनुल अच्छा जी और क्यास के साथ और कोछ में नहीं है निकालते हैं जलती से गन को है यह जी है एक हैसन स्ट्राइकर एज की शकल कितना दिखती है लेकिन थोड़ा सा डिजाइन का फार्क है पीछे और उपर और रेल का भी फार्क है थोड़ा और आगे जो इसकी बैरल है यह कवर की गई है कबना हुआ है जैसे आपने वह देखा था है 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 संगे मॉडल 65 में वी वाला सिस्टम इस पर भी दिया गया है बाकी लाइट वेड है इसका वजन भी करते हैं अभी अब बहुत लाइट वेड़ यह एर गन है मैं करीब से दिखाँ आपको यह जी हैसन की एक टेक्ट रबडबडबड बेलकल भी रबड़ नहीं है यह सच्षाइए मैं भी हाड प्लास्टिक है यह सकता है स्टाइगर एट की तरह मिलता है ठोड़ा साइन का फ़र्ण है लेक foreign lightweight है स्टाइगार से यह lightweight है अच्छा जी टिकर्गार की बात करने है तो भी कार्बन फडर का है और टिकर्गार भी कार्बन फडर का है ऊपर इसकी रेल की बात करें तो जो रेल है जी वो भी उपर 11 mm की और 22 mm की दोनों रेलें दी गई हैं और ये भी कार्पन फैबर की रेल है जी बेलकुम मुझे तो ऐसे ही लग रहा है कि ये कार्पन फैबर की रेल है पीछी दी गई है जी आटोमेरक सेफटी ये जी है अटसान एर टैक्ट ओपन साइटें भी हैं इसकी ये पीछी वाली साइट है और ये है जी आगे वाली साइट और आगे सेलंसर टाइब बना हुआ है इसकी टोटल लंबाई की बात करें तो ये है जी पिन्तालीस इंच लंबी गन है और जो इसकी बैरल है वो है जी सोला इंच की सोला इंच की इसकी बैरल है एड्जास्टेवल ट्रिगर है खुसुरत है लाइट वेट है और बैलेंस्ट है वेलकुल इसका बैलेंस बहुत अच्छा है इसका वादन करते हैं इसका वादन है जी टू पॉइंट सेक्स के जी दो अशाज़ाद छे धाई के लोगी है तक्रिबान एयर टेक्ट है इसकी प्राइस है इसकी प्राइस है उननीस हजार पांसो यह आप हमसे खरी सकते हैं निजे नबर आ जाएगा और आप हाजी नाइम अफ्रीदी पिशाव पारवाले उन से भी आप खरी सकते हैं उनके नबर में मैं देदूंगा यह तीजिया आज की वीडियो बसंदा यह तो लाइक कीजिए कमेंट कीजिए दोस्तों कीजिए शेयर कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए मुझे दीजिए इजादत अलाफेज पाक्स झालाफेजिए पार यह तान जिन्दाबाँ